हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रभास और स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Prabhash Mishra पर। दोस्तों, इस महीने के बीच में यानी कि छठ के बाद रेलवे ने कुछ इंटरसिटी और पैसेंजर टाइप की ट्रेनों को चलाने का फैसला किया था। उन्हीं में से एक ट्रेन ट्रेन संख्या वन ट्रिपल फाइव जीरो यानी कि जयनगर से पटना को जाने वाली इंटरसिटी एक्सप्रेस भी शामिल थी। दोस्तों, इस ट्रेन के चलने के कुछ दिनों के बाद ही कल के दिन ये ट्रेन दुर्घटना का शिकार हो गई। दोस्तों, आज की इस वीडियो में इसी बारे में बात करेंगे कि दुर्घटना कैसे हुई, क्यों हुई और दोस्तों इसी के साथ साथ इस दुर्घटना में कितने यात्री घायल हुए, उनका कैसे इलाज किया गया। दोस्तों सारी बातें होंगी इस वीडियो में डिटेल के साथ। दोस्तों इससे पहले वीडियो शुरू करूँ, मेरा आपसे आग्रह, जब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके अपनी राय भी जरूर बताएं। और कोई भी शिकायत आपका है तो आप इंस्टाग्राम पर जा सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। चलो दोस्तों अपने वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों हुआ यूँ कि ट्रेन संख्या zero triple five zero Patna से जयनगर को आने वाली इंटरसिटी एक्सप्रेस कल के दिन पटना रेलवे स्टेशन से अपने निर्धारित समय से ही निकलती है। फिर दोस्तों इसका लास्ट स्टॉपेज जो होता है वो होता है जयनगर रेलवे स्टेशन, जहां पे इसको पहुंचना होता है रात के करीब नौ बज के पचास मिनट पर। लेकिन दोस्तों ये ट्रेन मधुबनी आते आते आधा घंटा लेट हो चुकी थी। दोस्तों मधुबनी से खुलने के बाद इसका अगला स्टॉपेज जयनगर होता है। दोस्तों इसी कारण से यह ट्रेन फुल रफ्तार में मधुबनी के बाद जयनगर की तरफ निकलती है। लेकिन दोस्तों जयनगर पहुँचने से ठीक पहले जयनगर के शहीद चौक पर इस गुमती संख्या उनचालीस के पास इस ट्रेन के सामने एक सांड आ जाता है। दोस्तों जैसे ही ट्रेन के सामने सांड आता है, ट्रेन को जो लोको पायलट होते हैं वो तुरंत ही इमरजेंसी ब्रेक अप्लाई करते हैं। लेकिन दोस्तों सांड काफ़ी करीब आ चुका था और जो ट्रेन है वो उसके ऊपर जा चुकी थी, यानी कि सांड कटकर दो, दो टुकड़ों में बट चुका था। दोस्तों जैसे ही यह हादसा हुआ, इस ट्रेन का एक कोच जो कि इंजन से ठीक पीछे लगा हुआ था वो पटरी से उतर जाता है और दोस्तों एकाएक इमरजेंसी ब्रेक अप्लाई करने के कारण जो यात्री पीछे ट्रेन में बैठे हुए थे वो भी चोटिल हो जाते हैं। दोस्तों जैसे ही ट्रेन डिरेल होती है, पटरी से उतरती है,
इस रेल लाइन पे आने वाली सभी ट्रेनों को रोक दिया जाता है और दोस्तों जयनगर से सहायता के लिए एक टीम भेजी जाती है। दोस्तों टीम के आने के बाद इस ट्रेन के जो पटरी से कोच उतरे हुए थे उन्हें ऊपर चढ़ाया जाता है। लेकिन दोस्तों इस दौरान काफ़ी समय बीत चुका था, करीब छः से सात घंटे लग जाते हैं पटरी से उतरे हुए कोचों को फिर से ट्रैक पर लाने में और फिर दोस्तों ट्रेन को आगे की ओर रवाना किया जाता है। दोस्तों यही वो दुर्घटना हुई जो कि कल के दिन हुई थी जयनगर इंटरसिटी के साथ। दोस्तों मुझे आशा है कि आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।